गुड मॉर्निंग, नमस्कार व आदाब। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे 12th class Education का एक टॉपिक है, थर्ड यूनिट का, जो है Sharp Committee। इससे पहले हमने पिछली वीडियोस में, अ, कवर किए हैं टिंडाल बेस को, अ, तो एक दो टॉपिक पढ़े, और आज का जो ये टॉपिक है वो है Sharp Committee Report 1916 में। तो इसको आप ध्यान से सुनेंगे, अ, नोट्स प्रिपेयर करेंगे और पढ़ेंगे। और जिस बच्चे ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। एजुकेशन वाले बच्चे ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको जो भी वीडियोस मैं 11th और 12th class की वीडियोस उस पर डालता हूं तो आपको आसानी से मिल जाए। जब भी मैं वीडियोस पोस्ट करूंगा तो, अ, बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये वो दौर था 1916 में, तब राजा महाराजाओं का दौर था जम्मू और कश्मीर में। तो ऐसा चल रहा था कि उस टाइम कश्मीर में जो पंडित लोग वगैरह थे वो तो काफ़ी एजुकेशन हासिल कर चुके थे, अच्छे पढ़े लिखे थे, लेकिन जो वहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी थी जो मेजॉरिटी में थी, जो डबल से भी ज़्यादा थी उस टाइम कश्मीर में, लेकिन वो बहुत कम पढ़े लिखे थे। अब उनको ज़रूरत उस टाइम थी कि वो लोग भी तालीम हासिल करें। तो कुछ लोगों ने बहुत कोशिश की तालीम को बढ़ावा देने के लिए। पहले तो मस्जिदों में बच्चों को पढ़ाया करते थे, लेकिन वो एजुकेशन काफ़ी नहीं थी। स्टेट के स्कूल में कंपेयर करोगे तो स्टेट के जो उस टाइम स्कूल था जम्मू कश्मीर में राजाओं का, 7% हार्डली मुस्लिम बच्चे अच्छे पढ़े लिखे थे, तो वहाँ पे बहुत कम परसेंटेज थी। तो उन्होंने सोचा कि अब एक्स्ट्रा स्कूल्स खोले जाएं और मुस्लिम्स को भी एजुकेशन दी जाए। तो आप ये भी मान सकते हो कि Sharp Committee के बनने के पीछे यही, अ, एक राज था कि जो मुस्लिम्स काफ़ी इलिटरेट थे उस टाइम पे, वो तालीम हासिल करना चाहते थे स्टेट के स्कूल्स में, कॉलेजेस में, और गर्ल्स एजुकेशन तो बहुत ही कम थी, उनको एजुकेशन देना चाहते थे। तो वो सारे लोग उन्होंने क्या किया, महाराजा प्रताप सिंह के पास गए। उस टाइम पे महाराजा प्रताप सिंह थे यहाँ पर जम्मू कश्मीर में। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर एजुकेशन दी जाए। तो उन्होंने एक कमेटी बनाई थी और एजुकेशन, उस एजुकेशन का एक सर्वे किया गया, एक कमेटी बनाई और उसमें यह डिसाइड किया गया कि कैसे एजुकेशन देनी है, कौन किस किस टाइप के स्कूल खोलने हैं और क्या-क्या प्रॉब्लम्स एजुकेशन में आ रही है ताकि वो दूर की जाए। तो उसी कमेटी का नाम रखा गया है Sharp Education या Sharp Committee Report of 1916। आपने ये भी, अ, याद करना, अपनी नोटबुक में नोट करना कि उस टाइम जम्मू कश्मीर में महाराजा कौन था, वो कमेंट में भी लिखोगे, और वो कितने टाइम तक रहा था, उनसे पहले कौन था और उसके बाद कौन था, मैं यहाँ पे भी लिख दूंगा, लेकिन आप कमेंट में ज़रूर लिखोगे, मुझे पता चलेगा कि आपने ये वीडियो देखी है। तो ये class 12th Education का जो यूनिट थर्ड है उसका टॉपिक नंबर फोर है। अगली वीडियो में हम टॉपिक नंबर फिफ्थ कंप्लीट करेंगे। पहले ये अच्छे से आप जितने भी टॉपिक्स हमने पढ़े ये सारे लिख के आप तैयार करोगे तो फिर हम नेक्स्ट टॉपिक भी वैसे ही पढ़ेंगे। मैंने यहाँ पे कुछ नोट्स टाइप करके लिखे हैं थोड़े से, तो आपको अगर आपके पास बुक है तो उससे ही पढ़ोगे, अगर यहाँ से लिख सकते हो तो यहाँ से भी लिखोगे। तो ये नरेंद्रा की जो बुक पब्लिश की है जेके बोस के सिलेबस के पैटर्न पे नरेंद्रा वालों ने, तो उस बुक से लिखा मैंने, तो कहीं और से भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। The education of Muslims who constituted the majority of the total population of the state was a major issue during the regime of Maharaja Pratap Singh. कहते कि जब इनकी हुकूमत थी महाराजा प्रताप सिंह की, जब इनका दौर था कश्मीर में या जम्मू कश्मीर की स्टेट की बात करेंगे तो मुस्लिम्स की एजुकेशन जो थी उस टाइम एक मेजर इशू था। इनकी मेजॉरिटी में पॉपुलेशन थी, आबादी भी बहुत थी, लोग भी ज़्यादा थे, ये मेजॉरिटी में थे, तो इनकी एजुकेशन के लिए इन्होंने क्या किया था, ये शार्प कमेटी लाई थी। The Muslims of Srinagar were growing conscious of their education. हाँ, कश्मीर के जो मुस्लिम्स थे उनमें कॉन्शियस, एक अपना शऊर कहते हैं ना, एक जज्बा, एक सोच पैदा हुई थी कि हम एजुकेशन हासिल करेंगे और एजुकेशन से ही हमारा सुधार हो सकता है, हमारे लिए एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। तब वो कंपेयर भी करते थे कि जो पंडित कम्युनिटी है या बाकी वाले हैं तो ऑलमोस्ट 83% वो लोग जो थे पढ़े लिखे थे, तो हमें भी अपने बच्चों को अच्छी तालीम देनी चाहिए। इसलिए वो महाराजा ने भी क्या किया, जब लोगों का कॉन्शियस देखा, इंटरेस्ट देखा, तो इन ये भी मजबूर हुए, इनके पास पहुँचे कि अब इनको भी एजुकेशन दी जाए। तो इन्होंने एक कमेटी बनाई जिसका नाम रखा था Sharp Committee Report of, और कब बनी थी ये, 1916 में। They urged Maharaja to grant them educational facilities. Thus, Maharaja Pratap Singh invited Sir Henry Sharp, Education Commissioner of India, in 1916 to make suggestions for educational facilities to the Muslims of Kashmir Valley. तो जब वो महाराजा के पास गए, उन्होंने कहा कि हमें एजुकेशनल फैसिलिटीज़ कुछ दी जाएं। तो ये सुनने के बाद जो महाराजा थे उन्होंने इनवाइट किया हेनरी शार्प को, सर हेनरी शार्प ये नाम है उस आदमी का जिन्होंने कमेटी बनाई थी, और वो उस टाइम क्या थे, एजुकेशन कमिश्नर ऑफ इंडिया थे 1916 में। To make suggestions for educational facilities to the Muslims of Kashmir Valley. तो कश्मीर वैली के मुस्लिम्स के लिए जो भी एजुकेशनल फैसिलिटीज़ पे इनको कहा कि आप एक रिपोर्ट तैयार करो और उसी के अकॉर्डिंग हम इनको एजुकेशन फैसिलिटीज़ दे देंगे। उसके बाद इन्होंने क्या किया, कंपोज की, composition of committee.
कंपोजिशन ऑफ कमेटी, जब कमेटी को कंपोज किया, इसको बनाया, तो इसमें मेंबर्स वगैरह ज़्यादा नहीं रखे थे इन्होंने। इन्होंने अकेले ही कमेटी बनाई थी, जो ये वन मैन कमेटी भी बोल सकते हो इसको, ज़्यादा लोग इसमें नहीं थे। तो इसका जो चेयरमैन हेड जो, जो होता किसी भी कमेटी का एक हेड होता है, चेयरमैन होता, वो खुद थे सर हेनरी शार्प, ये इनके चेयरमैन थे। बस इतना ही याद, कंपोजिशन में आपने इसमें ज़्यादा कुछ याद नहीं करना। तो इसके चेयरमैन थे सर हेनरी शार्प। तो ये वन मैन कमेटी थी। फिर इन्होंने इस कमेटी ने रिकमेंडेशंस दी। क्या क्या रिकमेंडेशंस दी कि अब किस हिसाब की एजुकेशन देनी है, अब हम वो बारी बारी रिकमेंडेशंस पढ़ेंगे। तो मैं कुछ पॉइंट्स आपको यहाँ पर डिस्कस कराऊंगा, सात आठ। उसके अलावा जितने भी पॉइंट्स होंगे वो आपने याद रखने हैं, उनको एक्सप्लेन भी करना। तो ये रिकमेंडेशंस में था, the following recommendations were made by Henry Sharps. अब नीचे कुछ पॉइंट्स में हम रिकमेंडेशंस को डिस्कस कर लेंगे। Increase in number of schools, तो पहली रिकमेंडेशन शार्प कमेटी टू 1916 की क्या थी, जो स्कूलों की तादाद है, जो नंबर है स्कूलों की, वो बढ़ाई जाए। इसको भी आप एक्सप्लेन करोगे, ये सिंपल पॉइंट है कि जो एट प्रेजेंट स्कूल्स थे कश्मीर में, उनकी तादाद को बढ़ाया जाए। लिबरल ग्रांट्स, जो मुस्लिम्स वगैरह हैं उनके लिए अलग से लिबरल ग्रांट दी जाए, ताकि जहाँ पे भी अगर उनको कोई प्रॉब्लम आए पॉवर्टी की वजह से या इलिटरेसी की वजह से या जिनके पास फैसिलिटीज़ नहीं थे उनकी वजह से जो भी प्रॉब्लम्स आए, तो उसके लिए भी लिबरल ग्रांट्स दी जाए। ये सेकंड रिकमेंडेशन थी। थर्ड रिकमेंडेशन जो कमेटी ने दी, उन्होंने कहा कि increase in number of scholarship, जो डिफरेंट टाइप ऑफ स्कॉलरशिप आज के दौर पे भी हमें मिलते हैं ना, ठीक है, आज के एनएसपी जो, जो हमारा नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल है, उस पर आप चेक करोगे बहुत सारी कैटेगरीज के स्कॉलरशिप मिलते हैं, S C, S T, O B C, minority, physically challenge person, मतलब बहुत ज़्यादा। एन एम एम एस से अगर कोई इंटेलिजेंट बच्चा है, वो एग्ज़ाम क्वालिफाई करता तो स्कॉलरशिप्स मिलते हैं। तो ये डिमांड उस टाइम से ही रखी गई थी कि जो स्कॉलरशिप है उसको भी बढ़ा। उसके बाद था education, technical and vocational education दी जाए। जो भी बच्चे हैं उनको टेक्निकल और वोकेशनल एजुकेशन की किसी भी वोकेशन के लिए तैयार किया जाए, कुछ कारोबार के लिए प्रिपेयर किया जाए, उस टाइप की एजुकेशन दी जाए। टेक्निकल, टेक्निकली पर्सन्स को तैयार किया जाए। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ कॉलेज स्कॉलरशिप, फिर उन्होंने शार्प ने कहा कि जो कॉलेज लेवल पे भी बच्चों को स्कॉलरशिप दिया जाए, ठीक है। और इसके अलावा जो टीचर्स वगैरह पढ़ाएंगे, टीच करेंगे किसी भी स्कूल में, तो वहाँ पर मुस्लिम टीचर्स को अपॉइंट किया जाए। तो इसमें यह भी लिखा था कि अगर इनकी क्वालिफिकेशन कम हो, इनको प्रेफर किया जाए, कम क्वालिफिकेशन पे ही लगाया जाए, लेकिन मुस्लिम टीचर्स को भी अपॉइंट किया जाए। ये भी एक रिकमेंडेशन थी। ये थी सिक्स।
अपॉइंटमेंट ऑफ मुस्लिम हेडमास्टर्स। तो फिर उसके बाद जो नेक्स्ट रिकमेंडेशंस थी वो थी कि जो हेडमास्टर्स होंगे उस स्कूल में वो भी मुस्लिम ही होने चाहिए। Primary school for girls, girls के लिए अलग से प्राइमरी स्कूल्स खोले जाएं ताकि गर्ल्स भी एजुकेशन से बेनिफिट्स ले सके। ये 1916 की बात है। ये कमेटी के बाद इन्होंने ये सारी चेंजेस लाई थी। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ कमेटी में भी आप कुछ पॉइंट्स याद करोगे। तो इसके अलावा भी बहुत सारे पॉइंट है, मैं आज आपको यही आठ पॉइंट डिस्कस करवा रहा हूँ। वो लोग आप अपने जो नोट्स वगैरह, बुक्स वगैरह जो भी आपके पास सोर्स है या इंटरनेट है वहाँ से भी कर लोगे, तो इनको एक्सप्लेन भी करना और समझना भी है। तो आज का ये हमारा फोर्थ टॉपिक भी कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट फिफ्थ टॉपिक की भी मैं वीडियो डाल दूंगा, लेकिन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप टाइम से प्रिपेयर करो। ओके, धन्यवाद।